तो बच्चों, नचिकेता ने अपने पिता के इस स्वभाव को देखकर उनसे प्रश्न किया कि आखिर आप तो सब कुछ दान में देने वाले थे, अब ये बूढ़ी और कमज़ोर गायें क्यों दान दे रहे हैं? यह सब सुनकर महर्षि बाजश्रवा पुत्र की ओर देखकर, महर्षि बाजश्रवा पुत्र की ओर देखकर तनिक मुस्कुराए, पर बोले कुछ नहीं। वे वैसे ही गायों को दान करते रहे। अब नचिकेता से रहा नहीं गया, उसकी सहन शक्ति समाप्त हो रही थी। बच्चों, वास्तव में नचिकेता एक साधु प्रवृत्ति का बालक था। वो यह सब देखकर उसकी जो सहन शक्ति यानी कि जो सहने की क्षमता होता है वह पार होने लगा और वह निडरता पूर्वक यानी कि बिना डरे हुए, बिना भय किए हुए उसने पिता से कहा, पिताजी आपकी प्रिय वस्तु तो मैं हूं। वो क्या कह रहा है? पिताजी आपकी प्रिय वस्तु तो मैं हूं, मुझे आप किसे दान में देंगे? कौन कह रहा है? नचिकेता। देखो बच्चों, यहाँ नचिकेता अपने पिता को कह रहा है कि मुझे, थोड़ा सोचिए, कोई बेटा पुत्र कहीं कहेगा किसी को कि आप मुझे दान दे दीजिए? तो नचिकेता एक ऐसा बालक था जो पिता के वचन, जो उसका वचन था कि सर्व मेघ यज्ञ के बाद सब कुछ दान में देने वाला है, और वह वैसा नहीं कर रहे थे, इसलिए उन्होंने, नचिकेता ने अपने पिता को कहा, पिताजी आप मुझे दान में किसको दे रहे हैं? तो इतना सुनते ही महर्षि बाजश्रवा के अधरों की मुस्कान लुप्त हो गई। मतलब यहाँ पर जब पिता बच्चे के मुख से यह सुना कि पिताजी आप मुझे किसे दा, दान में दे रहे हैं, यह सुनकर बाजश्रवा का होश उड़ गया। मतलब उसकी जो मुस्कान है वह लुप्त हो गई, खुशी क्या हो गई? छिन्न हो गई, दूर हो गई। उसका स्थान क्रोध ने ले लिया। यह बाजश्रवा गुस्सा हो गया, क्रोध ने ले लिया। वे उसी अवस्था में बोले, बाजश्रवा गुस्सा होकर के क्रोध में, तो बच्चों क्रोध में लोग आ, बिना मतलब का कुछ बोल देते हैं, जो कि बाद में पछतावा उनको होता है कि मैंने क्या बोल दिया। वैसा ही अभी बाजश्रवा भी कुछ बोलने वाले थे। वो गुस्सा कर बोलते हैं, नचिकेता मैं तुम्हें यमराज को दान में दूँगा। बच्चों, यमराज, तो क्रोध में आकर बाजसरवा ने अपने पुत्र नचिकेता को बोल दिया कि जा, मैं तुम्हें यमराज को दान में देता हूँ। यमराज यमराज का नाम सुने हो बच्चों आप लोग? यमराज, लोग कहते हैं कि यमराज जो होते हैं, वह जब लोग मरते हैं तो यमराज ही ले जाता है, ऐसा लोग कहते हैं। तो यमराज यानी कि मौत के सरदार, मौत का राजा यमराज, है ना? यमराज को दान में देता हूँ। यह सुनकर नचिकेता कहता है, मैं इसे सहर्ष स्वीकार करता हूँ पिताजी। मतलब उसने कहा, मैं इसे स्वीकार करता हूँ। नचिकेता ने खुश होकर उत्तर दिया, मैं आपकी आज्ञा से यमराज के पास चला जाऊँगा, पर आप यज्ञशाला की सारी गायें ब्राह्मणों को दान में अवश्य दें। इसके बिना आपका सर्वमेघ यज्ञ निष्फल रहेगा।